नमस्कार साथियों, KVS TGT Hindi की श्रृंखला में मैं वीरेन Vtech Classes की तरफ से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ेंगे सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी का जीवन परिचय। तो चलिए शुरू करते हैं। जो भी लोग पहली बार हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर करते चलें। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म सन 1927 में जिला बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ। उनकी उच्च शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हुई। वे अध्यापक, आकाशवाणी में सहायक प्रोड्यूसर, दिनमान के उप संपादक और पराग के संपादक रहे। सर में उनका आकस्मिक में उनका आकस्मिक निधन हो गया। सर्वेश्वर सर बहुत बहुमुखी प्रतिभा के साहित्यकार थे। वे कवि कह, वे कवि, कहानीकार, उपन्यासकार, निबंधकार और नाटककार। सर्वेश्वर सर्वेश्वर की प्रमुख कृतियां हैं कुआटियां, कुआनो नदी, जंगल का दर्द, खूंटियों पर टंगे लोग कविता संग्रह है ये। पागल कुत्तों का मसीहा, सोया हुआ जल उपन्यास, लड़ाई कहानी संग्रह, बकरी नाटक है, भौं भौं खाऊं खाऊं, बतूता का जूता, लाख की नाक, ये बाल साहित्य हैं। चर्चे और चरखे उनके लेखों का संग्रह है। खूंटियों पर टंगे लोग उनकी उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। तो आप ये याद कर लीजिएगा किस रचना के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, तो खूंटियों पर टंगे लोग के लिए मिला है। आगे देख लेते हैं, सर्वेश्वर की पहचान मध्य वर्ग की आकांक्षाओं के लेखक के रूप में की जाती है। मध्यवर्गीय जीवन की महत्वाकांक्षाओं, संघर्षों, सपनों, संघर्ष, शोषण, हताशा और कुंठा का चित्रण उनके साहित्य में मिलता है। सर्वेश्वर जी स्तंभकार थे और चर्चे और चरखे नाम से दिनमान में जो स्तंभ लिखते थे उनमें बेबाक सच कहने का साहस दिखता है। उनकी अभिव्यक्ति और सहजता और स्वाभाविकता स्वाभाविकता है। तो बहुत ही संक्षिप्त जीवन परिचय और बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको आप लोग ध्यान जरूर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं आगे क्या है। संस्मरण स्मृतियों से बनता है और स्मृतियों की विश्वसनीयता उसे महत्वपूर्ण बनाती है। फादर कामिल बुल्के पर लिखा सर्वेश्वर का यह संस्मरण इस कसौटी पर खरा उतरता है। अपने को भारतीय कहने वाले फादर बुल्के जन्मे तो बेल्जियम, जो कि यूरोप में है, में है। रैम्स चैपल शहर में जो गिरजों, पादरियों, धर्मगुरुओं और संतों की भूमि कही जाती है, परंतु उन्होंने अपनी कर्मभूमि बनाया भारत को। फादर बुल्के एक संन्यासी थे, परंतु पारंपरिक अर्थ में नहीं। सर्वेश्वर का फादर बुल्के से अंतरंग संबंध था, जिसकी झलक हमें इस संस्मरण में मिलती है। लेखक का मानना है कि जब तक रामकथा है, इस विदेशी भारतीय साधु को याद किया जाएगा।
तथा उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा। तो इस तरीके से ये बहुत ही संक्षिप्त जीवन परिचय। तो जो लोग चैनल पर पहली बार हैं, लाइक शेयर करते, कमेंट करते रहिए। आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं तो हमें पता तो चले कि हम जो है आपको पढ़ा रहे हैं तो कैसा कंटेंट मिल रहा है आप लोगों को। ठीक है, तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए ख्याल रखिए। जय हिंद।